नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। हम में से कई लोग अक्सर करंट लगने का महसूस करते हैं, किसी भी सामान को छूते हैं तो एक अजीब सा झटका महसूस करते हैं। क्या आप लोग भी ये झटका महसूस किए हैं या अभी आप लोगों के साथ क्या ऐसा महसूस किया जा रहा है? हम आपको इस वीडियो में इस खबर को विस्तार से बताते हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हम में से कई लोगों ने अक्सर कभी ना कभी किसी चीज या इंसान को छूने पर एक झटका का महसूस किया होगा। आम भाषा में लोग इसे करंट भी बोलते हैं। कभी-कभी अचानक दरवाजे के हैंडल, कुर्सी या किसी अन्य व्यक्ति को छूने से हमें हल्का बिजली का झटका लग सकता है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको इसकी वजह बताने की कोशिश करेंगे। क्या आपको भी अक्सर किसी चीज या किसी व्यक्ति को छूते ही करंट सा लगता है? अचानक ही किसी को छूते ही इलेक्ट्रिक शॉक लगना असामान्य नहीं है। कभी-कभी दरवाजे के हैंडल, कुर्सी या किसी अन्य व्यक्ति को छूने से हमें हल्का बिजली का झटका लग सकता है। लेकिन क्या यह इलेक्ट्रिक शॉक हमारे लिए हानिकारक होता है? बिना बिजली यह झटका आखिर क्यों और कैसे लगता है? अगर आपके मन में भी ऐसे ही सवाल उठ रहे तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चीजें या किसी दूसरे व्यक्ति को छूने से यह इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज क्यों महसूस होता है। आप अपने चारों ओर जो कुछ भी देखते हैं वह परमाणु यानी एटम नामक तत्वों से बना हुआ है। उन्हें नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता है और यह पॉजिटिव चार्ज वाले प्रोटॉन, नेगेटिव चार्ज वाले इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रल न्यूट्रॉन से मिलकर बने होते हैं। ज्यादातर समय एक एटम न्यूट्रल रहता है, यानी कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों की संख्या समान होती है। लेकिन जब किसी परमाणु में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन ऑड नंबर्स में होते हैं तो इलेक्ट्रॉन उत्तेजित हो जाते हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इधर-उधर नहीं घूमते हैं और अधिकतर इलेक्ट्रॉन ही बाउंस होते हैं। इसलिए जब किसी व्यक्ति या किसी वस्तु में ज्यादा इलेक्ट्रॉन होते हैं तो यह एक निगेटिव चार्ज बनता है। इस तरह ये इलेक्ट्रॉन किसी अन्य वस्तु या व्यक्ति के पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन्स की ओर आकर्षित होते हैं और कभी-कभी हमें जो झटका महसूस होता है वह इन इलेक्ट्रॉन की तीव्र गति का नतीजा ही होता है। हाँ, इलेक्ट्रिक चार्ज सबसे ज्यादा सर्दियों में या जब हमारे आसपास का मौसम ड्राई होता है तब बनते हैं। हवा ड्राई हो जाती है और हमारी त्वचा की सतह पर इलेक्ट्रॉन आसानी से विकसित हो जाते हैं। गर्मियों के दौरान हवा की नमी निगेटिव चार्ज किए गए इलेक्ट्रॉन को खत्म कर देती है और हम शायद ही कभी इलेक्ट्रिक चार्ज महसूस करते हैं। इलेक्ट्रॉन इधर-उधर छिपके नहीं रहते, बल्कि जैसे ही उन्हें बाहर निकलने का रास्ता मिलता है वह भाग जाते हैं। उदाहरण के लिए अगर हमारे शरीर में इलेक्ट्रॉन की संख्या बहुत ज्यादा है तो हमें जैसे ही हम पॉजिटिव चार्ज वस्तु के संपर्क में आते हैं इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं।
लाइटनिंग भी स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी का एक बड़ा रूप है जो तब बनती है जब हवा बादलों से टकराती है। स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी तब तक हाई करंट का कारण नहीं बनती जब तक यह लाइटनिंग की तरह बड़े पैमाने पर नहीं होती। सिल्क या ग्लास रॉड को रगड़कर पॉजिटिवली चार्ज स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी किया जाता है या फिर बनाई जा सकती है। निगेटिवली चार्ज स्टैटिक करंट को बनाने के लिए किसी फर को प्लास्टिक या रबड़ की रॉड पर रगड़े। तो जैसा कि आप लोगों ने सुना कि किसी भी चीज या किसी भी इंसान को छूने से अचानक करंट सा लगना, इसे नॉर्मल भाषा में अगर बोले तो एक करंट सा झटका सा महसूस होता है। क्या आप लोगों को भी ये झटका कभी महसूस हुआ है? मैंने पहले भी बोला कि करंट सा फील होता है। आखिर ये गर्मियों के दिन में ही क्यों फील होता है? बहुत लोगों को आम लगता है, लेकिन ये कोई बहुत ज़्यादा इसका कोई कारण नहीं है या फिर ये कोई हमारे शरीर के लिए हानिकारक भी नहीं माना जा सकता है। लेकिन करंट सा लगना, झटका सा लगना, आप लोगों को क्या लगता है? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।